दोस्तों यहाँ पे आज इस वीडियो में मैं जो बात करने वाला हूं, मैं बात करने वाला हूं आपके 11th स्टैंडर्ड के दोस्तों के लिए, जहां पर अब आपको 11th स्टैंडर्ड में कौन से कौन से ऐसे टॉपिक्स है जो आपको करके रख लेने चाहिए, जिसके वजह से वो आपको बहुत ही ज्यादा क्या हेल्प करेंगे आपके 12th स्टैंडर्ड में आपको एक अच्छा परसेंट क्या स्कोर करने के लिए। मैं जानता हूं कि अब आपने 11th स्टैंडर्ड की आधे से ज्यादा जर्नी जो है पूरी कर ली, लेकिन अब तक मैं बात करूं तो आप शायद आप में से कुछ लोग सीरियस होंगे अपनी पढ़ाई को लेकर, लेकिन कुछ लोग 11th कॉमर्स है भाई, कॉमर्स वाले टेंशन लेके करेंगे ही क्या, ये एक मिथ में क्या बहुत ज्यादा क्या जी रहे होंगे। हम ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ेंगे, ट्वेल्थ में हम स्कोर करेंगे और एकदम तहलका क्या मचा लेंगे, ये सारी चीज शायद आप सोच रहे हो। अगर आप ये सोच रहे हो तो बहुत बड़ी गलती करो, ये गलती मत करो। आ, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं ट्वेल्थ के ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं जो आपको 11th में ही क्या पढ़ाया जाता है, उसके जो बेसिस होते हैं आपको 11th में ही क्या सिखा दिया जाता है। और अगर आपको 11th की चीजें नहीं आती रहेंगी तो 12th में कहीं ना कहीं आपको क्या हार्ड पड़ेगा। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो आपको ऐसी कौन सी कौन सी चीजें हैं जो आपको अभी करके रख लेनी चाहिए। सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूं तो 11th कॉमर्स में आपके सब्जेक्ट्स के हिसाब से मैं सारी चीजों के बारे में क्या बात करता हूं, ठीक है। सबसे पहली चीज मैं बीके की बात कर रहा हूं, आपकी बुक कीपिंग की। अब बुक कीपिंग की अगर मैं बात करूं तो बुक कीपिंग के सब्जेक्ट में आपको कौन सी कौन सी चीज है जो है आपको आनी चाहिए। अब सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूं तो अगर आपको जर्नल एंट्री नहीं आती तो जर्नल एंट्री बहुत अच्छे से क्या सीख के रख लो, क्योंकि ये आपको जर्नल एंट्री से रिलेटेड आपको दो चैप्टर सीधा सीधा आपके ट्वेल्थ के बोर्ड्स में है। कौन से कौन से, एक आपका बिल्स ऑफ एक्सचेंज आ जाता है और एक आपका इश्यू ऑफ शेयर्स आ जाता है। ये सीधा सीधा आपको है जो अच्छे खासे मार्क्स के आपको बोर्ड एग्जाम में क्या दिलवा सकता है, ठीक है। दूसरी चीज अगर मैं बात करूं तो आपका लेजर वाला टाइप आ जाता है भैया। इस लेजर को भी अच्छे से सीख के रख लेना, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत सारी चीजें आपको क्या करने के लिए क्या मिलेंगी। तीसरी चीज जो आती है आपका फाइनल अकाउंट्स आता है, ठीक है। अब फाइनल अकाउंट्स की अगर मैं बात करूं तो जब आप ट्वेल्थ के बुक कीपिंग स्टार्ट करोगे तो सबसे पहला चैप्टर ही आपको फाइनल अकाउंट्स आ जाता है, जहां पर वो आपके बोर्ड एग्जाम में आपके ट्वेल्व मार्क्स का सीधा सीधा क्या वेटेज रखता है। और फाइनल अकाउंट से ही मिलता जुलता थोड़ा बहुत आपको क्या देखने मिल जाता है, एक एनपीओ वाली चैप्टर है वो आपको देखने मिल जाता है। और इसका भी सीधा सीधा अगर मैं बात करूं तो जो वेटेज होता है वो बारह मार्क्स का आपके बोर्ड एग्जाम में क्या वेटेज होता है। समझ में आ गया? तो आपके बारह बारह चौबीस मार्क्स तो आपके यही दिला रहे, ठीक है। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे ये आठ से दस मार्क्स की क्या चीजें यहाँ पे आपकी हो जा रही है। तो सीधा सीधा के चालीस मार्क्स की चीजें आपके इलेवेंथ से रिलेटेड ही आपके एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में क्या पूछी क्या जाती है। समझ में आ गया? इन सभी का जो बेस है आपको इलेवेंथ में ही क्या कर लेना है, क्लियर कर लेना। अगर नहीं आता है तो सीख लो, वरना ट्वेल्थ में बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। अब मैं थियरी सब्जेक्ट्स की बात करता हूँ। अब थियरी में आप सोच रहे होंगे कि सर थियरी में क्या ही लेना देना है, थियरी सब्जेक्ट्स में थोड़ा इधर उधर हो गया तो भी चलेगा। देखो ये बात तो सही है कि थियरी सब्जेक्ट्स आपके थोड़े बहुत बहुत लीस्ट आपके कनेक्टेड रहते हैं आपके 11th और 12th के, लेकिन कनेक्टेड रहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहली चीज मैं आपके एसपी की बात कर लेता हूँ। जब मैं एसपी की बात करता हूँ तो एसपी में ऐसे बहुत सारे टर्म्स होते हैं जो आपको पता होनी चाहिए आपके 11th में ही। जैसे आपका अमेंडमेंट क्या होता है, ठीक है, फिर आपका मोआ क्या होता है, फिर आपका ओवा क्या होता है, सेक्रेटरी किसको बोलते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद आपकी जो लेटर राइटिंग वाली जो प्रैक्टिस होती है कि लेटर लिखा कैसे जाता है, ये सारी चीजें आपको 11th से ही क्या आनी चाहिए। अगर आपको 11th में ये नहीं आएगा और 12th में अगर बात करूं, जैसे 11th में आपको 3 चैप्टर्स आपके लेटर के साफ साफ, वैसे ही आपको 12th की एसपी में सीधा सीधा साफ साफ आपके लेटर वाले चैप्टर वहां पे भी आपको देखने मिलते हैं और थियरी बहुत सारी मिल जाती है। अब अगर आप ये चीजों को अच्छे से नहीं करोगे तो मैं आपको बता रहा हूँ एसपी आपको बहुत ज्यादा हार्ड लगेगा अगर आप एक एसपी स्टूडेंट हो तो। अब मैं इकोनॉमिक्स की बात करूं तो इकोनॉमिक्स में भी अगर सेम चीज अगर बात करूं तो इकोनॉमिक्स में ये आपका बेसिक कंसेप्ट है। हाँ, इतनी चीजें कनेक्टेड नहीं है इकोनॉमिक्स की, लेकिन फिर भी आपको इसकी जो बेसिक कंसेप्ट हो गए और साथ ही साथ मैं ocm की बात कर लेता हूँ, इसकी जो बेसिक कंसेप्ट्स हो गए, इनके जो टर्मिनोलॉजीज होती है, उनकी जो चीजें होती है, आपको ये थोड़े से क्या अच्छे से कर लेने की आपको चीजें समझे। अगर इकोनॉमिक का कोई टर्म आ रहा है कि वांट क्या होता है, डिमांड क्या होता है, ये सारी चीजें अगर आपको आए तो आपको आंसर बताने क्या आना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज्यादा क्या फ्रूटफुल क्या होगा। क्लियर हो गया? तो ये आपके पूरे सब्जेक्ट के सबसे मेन चीज आपका अकाउंट्स पे आप बहुत ज्यादा फोकस करना और एसपी की, एसपी की चीजों पे बहुत ज्यादा फोकस करना। आपका ocm और इकोनॉमिक्स थोड़ा बहुत इधर उधर हो गया तो भी चलेगा, लेकिन टर्मिनोलॉजी जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर कर लेना। क्लियर हो गया? तो ये सारी चीज अगर आपने अभी से करना शुरू कर दी तो मैं आपको बता रहा हूं कि आप आराम से एक अच्छा खासा मार्क्स क्या आपके बोर्ड एग्जाम 2025 में क्या स्कोर कर सकते हो, और फिर हम तो ही आपको क्या स्कोर कराने के लिए। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पे चीजें आपकी क्लियर हो गई। और अगर मैं 11th की बात करूँ तो 11th का हमने मोस्ट ऑफ द जो सिलेबस है वो क्या कंप्लीट कर दिया है। इकोनॉमिक्स की अगर मैं बात करूँ तो इकोनॉमिक्स का 9 चैप्टर आपका, 9 चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया पूरा। ठीक है, लास्ट के एक चैप्टर है वो भी एक हफ्ते में आपका स्टार्ट हो जाएगा। 9 चैप्टर हमने क्या पूरा कंप्लीट कर दिया, एक चैप्टर बाकी है वो आ जाएगा। ocm की अगर मैं बात करूँ तो हमने टर्म, टर्म की, टर्म से टर्म वाली सारी चीजें कंप्लीट कर दी थी। यूनिट टेस्ट की अभी सारी चीजें हम लेकर आएंगे सेकंड टर्म के लिए। फिर 8 चैप्टर्स, 8 में से 6 चैप्टर्स ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर दिए, 2 चैप्टर्स और आपके जो क्या कंप्लीट करने हैं वो भी हम आपके लिए क्या जल्द ही क्या लेकर आ जाएंगे दोस्तों। ठीक है, अब मेरे ख्याल से आपको चीजें यहाँ पे क्लियर, क्लियर है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों से शेयर करना, ताकि ऐसे और कई सारे वीडियोस हम आपके लेकर आ सके आपके अपने PRADEEP GIRI Commerce Academy पे दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।